महलाओं के हाथों में खनक्ती हैं चूणिया रसुई की रोटी से लेकर घर बहारने तक खनक्ती हैं चूणिया लाल, पीले, नेले और पता नहीं कितने रंकी होती हैं चूणिया चूणिया मतलब भारतिये नारी का शिंगार चूणिया मतलब भारतिये सभ्यता का प्रतीक और चूणिया मतलब फैशन के इस दौर में इलास्टिक, काच, लकडी, मैटल और लाह से बने बैंगल्स लाह से बनी चूडियों का आज इतना क्रेज है कि नेशनल स्कूल अफ ट्रामा की ओर से आयोजीत भारतिये रगमोच्चों में जैपूर से इसके कारिगर बुलाए गए थे जैपूर से आई कारिगर मुहमद आसिफ बताते है कि इस काम में उनके जिन्दगी के 32 साल बीद गए इनका ये कारोबार खांदानी है खेर लाह की बात आती है तो महाभारत का दौर भी याद आ जाता है जब पांडों को लक्षागिरी में मारने की साजिश रची गई थी महाभारत से एक महल बनाया था दौरियोदंडे पांडों को जनलाने के लिए जो कि वो अपने तंत्र और मंत्र की वीदी से उन्हों वो महल से बार आ गए थे लोग जो और जो एवेंट जो करते हैं एक्जिबिशन वगेरा या कोई फेस्टिवल में और लोगों को हमारी कला क कांच और प्लास्टिक से बनी चूडियों की चमक कुछ दिनों बाद फीकी पड़ जाती है लेकिन लाह से बनी चूडियों की चमक हमेशा बरकरार रहती है यही कारण है कि इसे आज भी जादा पसंद किया जाता है इसकी बराइटी इतनी है और इसकी एक चमकी अपनी है इसकी शोही अपनी है आप अगर आप कांच की और वो चूडियों पहनेंगे एक टाइम के बाद उसका रंग विगरा या जो भी कहिए थोड़ी से ठंडी पड़ जाती है फीका पड़ जाता है लेकिन लाह की चूडि बनाने वाले कारीगर फैशन के इस दौर में अरेक डिजाइन की चूडियां बना रहे हैं जो लोगों को अपनी ओर आकशित करती हैं इसे लाह की चूडियों का कारोबार बरकरार रहेगा वीरो रिपोर्ट एटीवी भारत 2400 घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें इटीवी भारत है